नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Varun kumar ghosh आपका अपने वीडियो में स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोगों को पता है, इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के बीच में जो मोस्ट अवेटेड सीरीज जिसका स्टार्ट होना था आज से, वो स्टार्ट हो चुका और आज उसका पहला दिन था और पहले दिन का खेल खत्म होने तक टीम इंडिया जो है डोमिनेट पोजीशन पे। और टीम इंडिया की बात करें तो उन्होंने जो है तीन सौ उनतालीस रन बना लिए छः विकेट के नुकसान पे। और अभी अभी अगर हम बात करें क्रीज पे तो रविंद्र जडेजा 86 रन बना के जो है नाबाद है। और अगर वहीं बात किया जाए रविचंद्रन अश्विन की तो वो भी जो है 102 रन बना के नॉट आउट खेल रहे हैं। और उम्मीद है ये जो स्कोर जो है जैसा वो खेल रहे हैं उन दोनों के बीच में जो 195 रन की जो है पार्टनरशिप हो चुकी है और इसको जो है वो कम से कम साढ़े चार सौ तक ले जाएंगे। और उसके बाद जो है टीम इंडिया डिक्लेयर का पता नहीं सोचेगी नहीं सोचेगी, बट जो है वो चाहेंगे कि इस स्कोर को ज़्यादा से ज़्यादा कैसे बनाया जाए, वहाँ तक ले, ले, ले जाया जाए। और अगर वहीं बात की जाए बांग्लादेश की तरफ से तो बांग्लादेश की तरफ से जो है मेहंदी हसन मिराज, नो सॉरी मेहंदी हसन मिराज नहीं दोस्तों, हसन महमूद जो है आज उनके जो है सुपरस्टार है। उन्होंने जो है स्टार्टिंग के तीन विकेट रोहित शर्मा, शुभमन गिल, Virat Kohli तीनों को जो बेहतरीन तरीके से आउट किया और उन्होंने जो है मतलब दिन के शुरू ख़त्म होने तक चार विकेट्स ले लिए हैं। और अगर हम बात करें पूरे दिन की तो पूरे दिन में जो है आपका मैच स्टार्ट हुआ। मैच जो है मतलब टॉस पे दोनों ही टीम की नज़रें थी, क्योंकि टॉस जीत के जो बॉलिंग का फैसला करना था दोनों ही टीम को। अगर दोनों ही टीम की बात करें तो दोनों ही टीम में जो है बेहतरीन पेसर से बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश की टीम ने जो अभी भी जो हाल ही में सीरीज जीती है पाकिस्तान से, उसमें जो उन्होंने अपने पेसर्स के बदौलत जीती है, प्लस स्पिनर्स भी जो उनके पास ठीक ठाक है। और अगर हम पिच को देखें तो पिच पे जो थोड़ी बहुत घास छोड़ी गई थी और जो है मतलब विकेट बहुत बेहतरीन तरीके से बाउंस वगैरह ले रही थी। और अगर हम बात करें तो बांग्लादेश ने टॉस जीता और टॉस जीत के जो उन्होंने फील्डिंग का फैसला किया, जो कि फैसला उनके अगर बॉलर्स की बात करें तो उन्होंने बेहतरीन साबित किया। उन्होंने जो है मतलब पहले 10 ओवर्स के अंदर 35 36 रन थे इंडिया के और तीन विकेट गिरा दिए थे। उसमें जो है हसन महमूद ने जो है तीन विकेट लिए, रोहित शर्मा को आउट किया, शुभमन गिल को आउट किया, Virat Kohli को आउट किया। तो तीनों को जो है सस्ते में निपटाने के बाद जो है बांग्लादेश की टीम जो है इंडिया के ऊपर हावी दिख रही थी, बट जो है उसको जो है मतलब RISHAB PANt ने जो है मतलब 39 रन के आसपास की उन्होंने पारी खेली और उन्होंने जो है प्रेशर में जो थी टीम इंडिया थी, थी उसको किसी तरीके से निकाला और उस लंच तक जो है टीम इंडिया ने 88 रन बनाए तीन विकेट के नुकसान पे। उसके बाद जैसे ही आपका जो है लंच खत्म हुआ, उसके बाद जो है जैसे ही आपके जो है यशस्वी जायसवाल और आपके जो है RISHAB PANt बैटिंग करने आए, RISHAB PANt जो है हसन महमूद की बॉल पे जो इनर एज लग के वो दोबारा कैच आउट हो गए, जो कि मतलब जो है मतलब एक झटका था। फिर उसके बाद जो है तीसरे मतलब दूसरे सेशन की बात करें, फिर उसके बाद RISHAB PANt के बाद के एल राहुल आउट हुए और के एल राहुल के बाद जो है यशस्वी जायसवाल जो कि बेहतरीन 56 रन बनाए उन्होंने, वो भी जो है मतलब मेहदी हसन मिराज के शिकार हुए। उसके बाद जो है मतलब लंच तक लंच तक 88 रन थे तीन विकेट के नुकसान पे। उसके बाद जब टी हुआ तो टी में जो है एक सौ छिहत्तर रन बने छः विकेट के नुकसान पे। अगर दोनों ही मतलब सेशन की बात की जो पहले सेशन में भी 88 रन बने तीन विकेट के नुकसान पे और दूसरे सेशन में भी जो है एट्टी एट रन बने तीन विकेट के नुकसान पे। और उसके बाद अगर बात करें जब टीम इंडिया टी पे गई तो एक सौ छिहत्तर पे छः थे और उसके बाद जो है लास्ट सेशन में जो है एक सौ तिरपन रन बने बिना किसी नुकसान के और एक सौ मतलब वो 102 रन की जो पारी आपके अश्विन ने खेली है और आपके जो जडेजा 86 रन पे खेल रहे दोनों ने जो बहुत आक्रामक खेल दिखाया और बांग्लादेश के बॉलर्स की जो धज्जियाँ उड़ा के रख दी। उनका जो मतलब उन्होंने जो मतलब प्रेशर बनाया था शुरुआत में उसको एकदम समाप्त कर दिया और उन्होंने जो सोचा था कि 200-250 के अंदर जो टीम इंडिया को निपटा देंगे वैसा नहीं कर पाए वो लोग और वो जो है अपने मतलब मंसूबे में फेल हो गए। और टीम इंडिया की बात करें तो टीम इंडिया जो है अभी बहुत बेहतरीन कमांडिंग पोजीशन में मैच में जो है टीम इंडिया के पास जो है तीन सौ उनतालीस रन बन चुके हैं छः विकेट के नुकसान पे। और अभी की बात की जाए तो अभी जो है पूरे चार दिन बाकी है और उम्मीद है कल जैसे ही दिन स्टार्ट होता है तो दिन के स्टार्ट होने से जो है टीम इंडिया इस स्कोर को साढ़े चार सौ, पाँच सौ रन के करीब कम से कम ले जाएगी और उसके बाद जो बांग्लादेश टीम को जो है आसानी से जो है मतलब कम से कम रन के अंदर रोकने की कोशिश करेगी। और अगर हम बात करें आज के जो है मतलब जो हीरो रहे टीम इंडिया की तरफ से वो रहे आपके यशस्वी जायसवाल, जिन्होंने 56 रन बनाए। उन्होंने जो क्रूशल पार्टनरशिप करी, चाहे आप बात करें RISHAB PANt के साथ जब टीम इन टीम इंडिया के तीन विकेट गिर गए थे, फिर उसके बाद के राहुल के साथ, और जो फिर लास्ट में तो वो आउट हो गए मेहंदी हसन मिराज की बॉल पे। फिर उसके बाद जो है मतलब और उसके बाद जो है मतलब जडेजा और अश्विन के बीच में जो है अभी 195 रन की जो है not out partnership हो चुकी है छठे विकेट के लिए और उम्मीद है ये पार्टनरशिप जो है 200, 250, 300 के करीब जाएगी और टीम इंडिया को जो है बेहतर से बेहतर पोजीशन में लेके जाएगी। और अगर हम बांग्लादेश के बॉलर्स की बात करें आज के दिन तो हसन महमूद ने जो चार विकेट लिए, जिसमें उन्होंने रोहित शर्मा, शुभमन गिल, Virat Kohli और मतलब RISHAB PANt को जो है आउट किया। उसके बाद नाहिद राणा की बात करें तो नाहिद राणा जो है मतलब यशस्वी जायसवाल को बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे थे और यशस्वी जायसवाल को उन्होंने आउट किया। और मेहंदी हसन मिराज ने जो है के राहुल जो कि मतलब टुक टुक करके ही खेले थे, वो ज़्यादा कुछ ऐसा उन्होंने कंट्रीब्यूट करा भी नहीं, उन्होंने शायद उन्नीस बीस रन बनाए, ऐसा ही कुछ उन्होंने बनाए और के राहुल जो है जो है मेहंदी हसन मिराज का शिकार बने। अब जो है दूसरे दिन की बात करें तो दूसरे दिन पे जो है सबकी नज़रें हैं, दूसरे दिन में जो टीम बेहतर खेलेगी वो टीम जो है आगे लीड लेगी और उम्मीद है टीम इंडिया जैसा खेल रही है इनको जो है हराना बहुत मुश्किल है। हमारे पास जो बॉलर्स है, बॉलर्स की बात करें तो jasprit BUMRah, आकाशदीप है, आपके पास जो है रविचंद्रन अश्विन, रॉक स्टार जडेजा और बेहतरीन बॉलिंग लाइनअप है और उम्मीद है ये टीम मैच जो है टीम इंडिया बड़े ही आसानी से जीत।